Friends, welcome to my YouTube channel the pet vision. This is Sahil Malik, your host and your vet. तो गाइस, जैसा कि आपको स्क्रीन पर नजर आ रहा है, मैंने यहाँ पे लिखा हुआ है diet plan for Saint Bernard. तो पपी की अगर हम बात करते हैं, मान लो आपके पास saint barnard का पपी है, तो अगर मान लो वो 45 डेज का है तो आपको अपने पपी को सेरेलैक देना है, एसबीलैक मिल्क रिप्लेसर दे सकते हो, कर्ड दे सकते हो, लस्सी दे सकते हो। और जो लस्सी है या जो मिल्क रिप्लेसर वगैरह है या कर्ड है वो 3 से 4 बार आप दिन में दे सकते हो अगर समर सीजन है तो। लेकिन अगर विंटर सीजन है तो आपको कर्ड और लस्सी नहीं देनी। साथ में आपको पपी की एज से ही मल्टीविटामिन और कैल्शियम की जो सिरप होते हैं, कैल्शियम के जो टॉनिक्स होते हैं वो स्टार्ट कर देने हैं। डिवॉर्मिंग और वैक्सीनेशन की प्रोसेस आपको कंटिन्यू रखनी है, जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट एक पार्ट है डॉग की लाइफ के लिए। और गाइस, अगर हम बात करते हैं वाटर की अवेलेबिलिटी की, तो आपको 5 टाइम अपने डॉग को वाटर ज़रूर पिलाना है पपी की एज में। Because guys, कई बार आपने देखा होगा कि पपी जो होते हैं जितना पानी पीते हैं उतना ही वो बाहर निकाल देते हैं। तो डॉग की बॉडी को हाइड्रेटेड रखने के लिए पानी पिलाना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। आगे हम बात करते हैं 2 से 4 मंथ के डॉग के लिए। जैसे गाइस स्क्रीन पे नजर आ रहा होगा, आपको स्टार्टर फीड स्टार्ट करना है। बेसिकली स्मॉल पीसीज आपको उसमें से देने हैं, जैसा कि मैंने मेंशन किया हुआ है बोर्ड के ऊपर, और आपको ये 2 से 3 टाइम खिलाना है। आपको गाइज इसके अंदर रॉयल कैनिन भी दे सकते हो, जो स्मॉल पैकेट आप लाके रख लो, because small, small packet से क्या होगा आपको पता चल जाएगा कि आपका जो डॉग है इस डॉग फूड को अच्छे से खा रहा है, बिल्कुल एक लवेबल वाली फीलिंग से इसको खा रहा है या नहीं खा रहा। आपको ये 2 से 3 टाइम देना है। साथ में गाइज आप अपने डॉग को कर्ड भी दे सकते हो, राइस दे सकते हो, जो कि स्मॉल क्वांटिटी मैंने यहाँ पे मेंशन किया हुआ है, आपको नजर आ रहा होगा। आप गाइज इस स्टेज में अपने डॉग को रोटी और लस्सी भी दे सकते हो, लेकिन रोटी आपको ज़्यादा नहीं करनी है because skin issues हो जाएंगे, हेयर फॉल होने के जो चांसेस है बहुत ही ज़्यादा बढ़ जाते हैं saint barnard में, जैसा कि स्क्रीन पे आपको नजर आ ही रहा होगा। साथ में इस स्टेज में आपको मल्टीविटामिन, कैल्शियम ज़रूर देनी है, और साथ में आपको एग, अगर हम एग की बात करते हैं तो एक, एक से 2 एग आप डेली दे सकते हो, कोई इशू नहीं आने वाला इसमें, ठीक है। साथ में गाइस कुछ ग्रेवी आती है, पेडिग्री की भी आती है, ड्रूल्स की भी आती है और अदर कंपनी की भी ग्रेवीज आती हैं, आप वो भी अपने पपी की इस स्टेज में ऐड कर सकते हो, जिससे आपका जो पपी है न्यूट्रिशन से भरपूर रहेगा, आपके डॉग की बॉडी अच्छे से ग्रोथ करेगी। आगे हम बात करते हैं 4 से 6 महीने के डॉग की। तो डॉग नहीं कह सकते इसको, हम पपी ही बोलेंगे, because 4 से 6 महीने का पपी ही होता है, छोटा ही होता है। इसमें आपको पपी फूड स्टार्ट कर देना है। साथ में आप मल्टीग्रेन चपाती दे सकते हो। आपको समझ में नहीं आ रहा होगा लेकिन मैंने वॉइस ओवर किया है तो इजीली आप उसको सुन पा रहे होंगे। आप इसमें रोटी दे सकते हो, कर्ड दे सकते हो, लस्सी, राइस और एग। साथ में आप इसमें चिकन भी दे सकते हो, लेकिन आपको चिकन ध्यान देना है, रो बिल्कुल नहीं देना है, आपको बॉइल्ड करके देना है। बिस्किट्स आते हैं डॉग के, आप वो दे सकते हो, साथ में कैल्शियम बोन भी दे सकते हो।
और बेसिकली गाइज जो मैंने आपको बताया था मल्टीविटामिन कैल्शियम की जो सिरप है आपको प्रॉपर एज से प्रॉपर अमाउंट में देनी ही देनी है। हमारे चैनल पर बेस्ट मल्टीविटामिन्स की भी वीडियो है, बेस्ट कैल्शियम की भी सिरप जो वीडियो है आपको अवेलेबल हो जाएगी, आप उसे वॉच कर सकते हो। आगे हम बात करते हैं छः से बारह मंथ के डॉग की। बेसिकली डॉग की जो हमारा ग्रोइंग जो पपी है उसको गाइज आपको पपी फूड ही देना है, मार्केट में इजीली अवेलेबल हो जाएगा, कोई भी कंपनी का ले सकते हो। साथ में आप उसे कर्ड दे सकते हो, कर्ड बेसिकली दही दे सकते हो, ठीक है। वेजिटेबल्स दे सकते हो, बहुत सारी वेजिटेबल्स होती हैं, हमारे चैनल पे वीडियो बनी हुई है कौन सी वेजिटेबल डॉग के लिए अच्छी होती है, आप वो दे सकते हो। फ्रूट्स दे सकते हो, लस्सी जैसा कि मैंने आपको पहले ही बताया था चार से छः महीने की एज के अंदर आप लस्सी भी दे सकते हो, तो छः से बारह मंथ की एज में भी आप लस्सी दे सकते हो, कोई भी ऐसा नुकसान नहीं करने वाली। और बेसिकली आपको थ्री टाइम्स ये चीज़ खाना जरूर देना है, मैंने छोटा सा मेंशन किया हुआ है नीचे। साथ में मल्टीविटामिन्स और कैल्शियम भी आपको अपने डॉग की डाइट में जरूर ऐड करना है। तो गाइस ये एक बेसिक एक डाइट चार्ट था saint Bernard डॉग के लिए जो स्पेशल रिक्वेस्ट से बनाया गया है। तो मैं आशा करूंगा आज की जो हमने वीडियो बनाई है आपके लिए यूजफुल रही होगी। इसी तरह की वीडियो पाने के लिए हमारे चैनल को आप सब्सक्राइब करें। डॉग से रिलेटेड कोई भी Info पाने के लिए हमें Instagram पे मैसेज करें, आपको आपकी डिमांड पे एक वीडियो मिल जाएगी। Thank you so much.